बच्चो पार्थ शरल परिपता और आगे बढ़ाते हैं आज हमें पढ़ना है किप्चा उफ के जिए बच्चो पिछले पार्थ में हमने एक सवाल ये प्राब्लम ऐसी हल करते थे कि जैसे किसी परिपत में कई सारे प्रतिरोध लगे हुए हैं और हमसे कह रहा है कि एकने ओम के किसी प्रतिरोध पर हमसे कहता है इस प्रतिरोध पर बोल्टेज बताओ या किस प्रतिरोध पर आप धारा का मान याद करो कि इस प्रतिरोध में धारा कितनी जा रही है कि इस प्रतिरोध में बोल्टेज कितना जा रहा है उस प्राभ्लम को अच्छों हमने किया था Ohmm के नियम से लेकिन होता गया है कि Ohmm के नियम से यह जो जेटन परिपता ने जिसमें बहुत सारे प्रतिरोद लगे हुए है कई सारे चैल यह वैटरी लगी हो नहीं है करना बहुत असुबधा जना को जाता है या यह कहना चाहिए कि ओम के नियम से लगवग उस प्रसुब को खल करना असंबब हो जाता है संग 1842 में वक्चों बैक्यानिक के गुस्टाफ किर्चाफ कुरा ना में तर गुस्टाफ किर्चाफ इन्हों ने इस जटन परकेतों में ही किसी भी प्रतिवोद पर धारा का मान निकालना और किसी भी प्रतिवोद पर बोल्टेज का मान निकालने के लिए दो नियम दिया है जिसमें डिधान दिनाय बच्चों किर्चाव के नियम के सहयता से शे में किसी भी जैनल परिकर्स nemë धारा और बॉल्टे निकारे हैं जिसमें से कहा पत्तम नियम है यह प्रप्थम नियम को कहते है धांदाता Ond said संधी का नियम यह जो नियम है प्रतम नियम धाराओं का नियम यह नियम इनका आवेश संद्रक्षन का आधरित है यह नियम का किस पर आधरित है आवेश संद्रक्षन के नियम का रूप है यह आधरित नियम का रूप है इसका मतलग है आधरित को ना तो आप नश्च कर सकते हैं ना उसकरने कर सकते हैं हिए जैसे मानलेया हमने सपोर्द करो यह किसी परिपफ़ में एक विंदू से आ हिए बेया हीके नियसे अलब इस विंदू के पाई लेकिन सब्रक्षा Еograph नेकल ले तो अधेश सनक्षन का नियम का आर्थ है कि ना उत्पण रहते हैं और नहीं निश्ट करते हैं मतलब किसी भी बिन्द हां पर पल जिपना आवेश और उतनी धारा ही उतनी धारा हो उतनी थारार निकल कर जाए만 मतलग विल्दू एपर जैसे मानओं उन्हें एड्याविल प्रहुता यह मात rozumies एक यह संधी पर हमकद सब्सक्राइब और संधी से निकल कर जाने वाली धाराएं कि आई-फोर प्लस आई-फाई यह दो धाराएं निकल कर जा रहे हैं अब आवेश अंदक्षांका क्या मतलब है कि आवेश ना तो उत्पन्द कर सकते हैं ना रस्त कर सकते हैं इसका मतलब फुल आने वाली धाराएं आपस में बरावत होना चीए इस बात को भी कह सकते हों कि यह करचाफ का पहला नियम है आपने अलग बात रिखी है लेकिन कहने का मतलब यहीं रहे है वह अलग सब्दों में बात है लेकिन भी सम्थते हैं कि प्रशाफ के पहले नियम को आप इस रूप में भी कह सकते हों कि किसी परिपत कि किसी संधी पर संधी का मतलब होता जोड़ किसी परिपत की किसे संदीपत कुल आने वाली धराउं का है यह कुल निकल जाने वाली धराउं की। या सब्सक्त में किसी उन्रक चंड हो प्लस आइसके और निकल करजाने वाली धाना ये बड़ाएं और जो यह हमने योग देखाया है। यह जोपो इसमें क्या है कि हमने आने वाली धनाएं प्लस से जोड़े हैं। और निकल कर जाने वाली धनाएं माइनस में आ रही है। तो इसको कह सकते हो धराओं का सदस्य योग या बीच गड़ती है योग। और योग को हम गढ़ित की वहासा में एक सब्सक्राइब करते हैं सम्मेंसन, जिसको हाई स्कूल पर इजंचे बनाते थे बड़ाई करके, लेकिन हाई स्कूल में कई दफा बच्चे से को पढ़ लेके सिग्मा, यह सिग्मा नहीं है, यह बाद मेंने जाले बड़ाई से इसको पढ़ते हैं सम्मेंसन, और सम्मेंसन का मतलब होता है योग, और यहां बच्चों क्या हो रहा है, यह धाराउं का योग हो रहा है, लेकिन धाराउं का सद्स योग, जिसमें हमने आने वाली धाराउं को पिलस से, और जाने वाली धाराउं को माइनस से दिखाया है, तो सिग जाने वाली दहाएं पलस से और जाने वाली दहाएं माइनस से तो किर्चाथ के पहले नियम को इस तरह से भी कह सकते हूं कि किसी विद्धुत परिकत की किसी संधी पर सभी धाराओं का सद्यो यह सभी धाराओं का बяет गड़िए यह था बराबर सुन तो आप जीधुत पर नियम को दो दो चरीके से बोलचて हो areas पहली बाद यह भी बताना रह गई कि कर्चाफ के नियम ध्यान देना है धारा जो प्रगाति होती है एक दो चप्टर आगे बढ़कर आएगे इसके बारे मताइगे जो हम लोग भरों के यूज करते है लाइफ हो एसी धारा होती है और जो गैटरी से धारा निकलती है घर में घ्रार होती है और यह दो नियम काम करते है संधी पर मिलने वाली समस्त धाराओं का तो किसी सन्दी पर कती मिल रहे हों गी धरॉयं समस्ज धराओं का वीई कड़ती लिओग शुन होगा जिसको लिखतके हो सम्म्हानी सना आही बराबर जी ओ और सम्म्हानी सना इसावाल में निका लोग कैसे कि आने वाली धाराएं प्लस से और निकल कर जाने वाली धाराएं माइनस से बरावर की रूप या कर्चाफ के पहले नियम को दूसरे सब्दों में ऐसे भी बोल दिखते हो जो हमने यहां लिखा कि किसी भी दिश्व धारा परिपत्व है किसी भी संदी पर कुल आने वाली धा वादाए ना यह नियम हमारे है और यह परस्नी कई दफ़ा बहुत बहुत पूछा गया है कि किर्चाफ का पर्थम नियम किसका रूप है तो उसमें जवाब देंगे किर्चाफ का पहले नियम आवे शंक्रशना का नियम है और बच्चों इस पर आ झाले जब सवाह लाता है प कि यहां से दो कारे अब हमसे पूछांए इसमें दो आपी यह पुचंगी। गड़ा पर आई का मांच को कि ते पीन हम जो आई काल। गड़ा पर हमसे के लिएτοल राएं कीरता हुआ है है। तो चैनल आणे वाल जाय तो सब्सक्राइब करने में सब्सक्राइब क्षाप कल नियम सकताक होगा है कि बिन mendu a पर कुल आने वाली धहरा 9 अhta है और निकल कर जाने वाली है णिकल रहे हैं सब्सक्ति अब इस संब्सक्र रहे हैं तो आई का माना जाएगा तो बराबर आए तो आई और आवर साथ एंपियर होगा यहां किसी संबंदु को ऐसे भी लगा सकते हैं जो बीजड़की योग सुन होगा तो उसे साफ से लगाओगे तो पसंद बताया था आने वाली धानाएं प्लस से पर निकल कर जाने वाली धान तो आए मैनस से दिखाओ और यह हो गया तीजड़की योग बराबर जिरो दर हो इंदु बीबर आने वाली धानावन यह ख्लस में निकल कर जाने वाली दो और आई तो यह दो माइनस दो माइनस में क्यों हो ली को की निकल कर जा रही है बराबर जिरो तो इस पुस्त चाहे जाने तो इस तरीगे की प्राबलम आती है कि पहले नियम बढ़ा रहा है अब चलते हैं करचाफ का दूसरा नियम जैसे कहते हैं या लूब का नियम या इसी को बोलते हैं पूल जासामक्षा का नियम यह क्या है कि जैसे माननों कोई बंद परीपत है और बंद परीपत में आपना कोई खंड लिया और अलग-अलग खंड में जितने भी प्रतिरोथ रहे हैं उन सब पर अलग-अलग गोल्टेजों का जो बिजिगल की योग होगा जासे अमनों बोला किसी बंद खंड में प्रवाहे धारा और प्रतिरोथ के गुड़नफल का म बिभाव तो धारा और प्रतिरोथों के गुड़नफल मतलब बिभांतर का बिजिगल के योग तो धारा और प्रतिरोथ की गुणा को लिख सकते हो आया और बिजिगल की योग को संशेप में लिखना है तो सम्मेंशन आया ऐसे को लिख सकते हो और सब प्रतिरोथों उपर अतना भी गॉल्ट मों जैसे मान जो हमारे प्रतिरोद भार्ट यह आरबन प्रतिरोद है रहा है निया मैंने यहां पर सब्रूत करो कि यह ई विदिद वहगों का एक छेल लगाया है कि मान जो इस पर दीवन डॉल्ट है इस पर गीतु यह पहले बढ़ा तो इन तीनों बोल्टेटों का जोड़ किसके वरावर होगा तो यही जो है कि अलग अलग प्रतिनोदों पर धारा और प्रतोरोद की बुणा करें तो इस पर फर्तोर्त पर धारा परत Red का मतलक इंस सब का जोड़ी उप्लय प्लस अक्तुल घंतर कायोग उस पारिपत में लगे कि विदुद वहागवल तो शईक विदुद बाहरबल के घिलटी योग और विदुद बाहरबल को हम E से दिखाते हैं तो E का विदुद बाहरबल को सब्मेंचन के बढ़ाद होगा तो यह तो तो पिलियर होता हिए कि जित्ते बॉल्ट की अब लगा होगे उतना ही बोल्टेज आपका अलग-अलग परिकत्व में बढ़ेगा इसको हम संशेट में तो ऐसे लिख देते हैं बच्चो ये प्रच्चाफ का दूसरा नियम लिखने को आता है लेकिन हमारे इस दूसरे नियम का यूज होता है सवालों में अब हम सवालों में इस नियम का य अइसे ही यह आरवन यह आरफू प्रत्रूर अकोष पुरज्ञ एक शाय लाग दिया इसका फिर्वाहग वाल इस टिक है अ यह पर्त्रो ले ले लिए आरफी कि अच्छे आधि आधि यह था यहाँ है यह हमने यह से लागा दिया यह था अब मांदो तो कैसे करें तो हम इस दूट्रे नियम का योज करेंगे अब जैसे मान दो सेल ने यहां से I धारा गी बच्चों तो I धारा इस और फोर मेंसे आई और यह आइदारा तो यह नाम देगी हमें बिदों आपके अब आई धारा बिंदू एपके तो तो तुट तारे लगी है तो आने वाली धारा आई निकल कर जाने वाली आइवन और आइवन प्लस आई तो आइटू धारा उपर वाले में चन्ती जाएगी इसमें भी आइटू गई और आइटू इसमें भी आइटू गई तो आइवन टार्स आई और अैटू दोनों मिलकर यहां पिंदू डी पे मिल गई अिस इस अलाइन और आइवन और यहों बेन ओवन दोनों मिलकर बिढ़ने कि फिर आइटू तो आए-टा-उन निकली ची ही और लोड़कर सेलिता यहां अब जा खेफिए परट्रे लिर्यम प परिपत लिया बंदपाई F-A F-A-D-E F-A-D-E-F में जो कर्चाप के दूरा नियम लगा के दिखा रहे हैं आपको करना क्या है कि जिस दिशा में अगर सेल लगा है आपका जो परिपत आपने लिया उसमें अगर सेल लगा है तो जो दिशा सेल की है जो है एक अपनी सद्धस योग को सद्धस योग नियों पोल 화장े का मुदल ए इसलिए होग और अपनिक्स माने होता है पोजिटिव ड्रिक्षन के चलने के साथ होंगी मतलब हमारी पोजिटिव ड्रिक्षन के दिसामे उनकी हम प्रतिरोज से उनकी प्रतिरोज से विपरी चलेंगे उनकी गुणाई माइनस मिलेंगे बस इस तरह सद्य स्यों में पालते हैं ज्याता देखो F A D E F में कहता निकालेंगें पहले F से यह तक आओ तो दोखो F से यह तक कोई धार नहीं है ठीक है ना कोई प्रतिरोद नहीं है तो लिए इस खंड को तो फ़र F A D में शहरूं प्रतिरोद है R3 द्ढ़ा है 8-3 तो द्ढ़ां प्रतिरोद की भी गुड़ा खरी आइवल 2 द्ढ़ा इंगे इन कुणोरा नदीक होगी कि मैंनस वोगी वेढ़ां अब तुम्हारी यू पॉ duty डिरक्षन एंग रही है तो राज दो पॉ Lenin और लगा प्रतिरोद नहीं है अब बरावर किसके होगा जो इस बंद हंड एफ एफ में जो बिदुद बाहर होगा है पांतर जित्ते गोल्ट की बैटरी लगी है तो इस बंद खड़ एफ में फिर्चाफ कर दूसरा नियम लगाएंगे तो बंद के आएगे अब इसी प्रकार और आगे दिखा रहे हैं लोग फिर्चाफ कर दिया बंद पास इसमें ले लो वी उपर वाले में अब इसमें लगाएं अब दोखो एवी सी डी ए तक कोई बैट तो आप चाहें ऐसे गामा ब्रण के साल को पॉजिटिव मान लो चाहें लक्षा ब्रण यह आपकी इच्छा है तो हम अपने इच्छा से हमने मान लो यह जैसा पॉजिटिव मान लो फिक है अब देखो प्रतिरोद धर्यक बॉना प्रतिरोद नहीं छोड़ो अब बी से सी लाइन है आओ तो बी से सी लाइन में तो दो प्रतिरोद है आरवन आरवन की इसमें बेहने वाली धरा है आइटू तो आइटू और आइटू अब चिन्द लिखा होगे तो दोगो धरा जा रहे है एगर यह और तुमारी पॉजिटिव टार्टिव भी लेगे तो यह और आप एगुरों CD line में आओ CD line में कोई प्रतिरोद नहीं है आप आ जाओ DA line तो DA line में प्रतिरोद है आर्ट्री धरा है आईवन तो I1 और आर्ट्री की गुणा आईवन आउट्री लेकिन चिन्द जाओगा तो दोगो तूमारी positive direction जारी एधर देखो यह positive direction यह और ध्वर तो इस तरीके से पर चाप का दूसरा नीज लगाएंगे बच्चों तो उसमें आपको करना क्या है कि बंद परिवत में धाराओं को बाठने के बार आपको अपने पास आपको इच्छा है चाहे लेकिन फाइदा दर मिलता है जो हम पॉजेटिव डिरेक्शन उस दिसाव को माने ज्यदर बैटरी धारा दे रहेंगी कि यह सल दहरा दे रहा है उससे मानने से ज्यादा फाइदा होता है अब क्या होगा कि जो धाराएं आपके पॉजेटिव कि द्रजिदर गीसफर उनकी पत्रोश से मानिस में लेनी है और बरावर उस खंड विर्ष बागवल को वक्रिक्थ अगर सेल है ज्यत्ते बॉल्ड का इसल लगा है लिए लगार व現在 तो इसाल नियम क्योंब ज और इन्हें याद करेंगे नियम लिखने को बहुत ज़्यादा बूर्ड नाते हैं और इन पार आधरिक कोई आंकित प्रस्मी मिलका है तो आंकित प्रस्मी को कैसे हल करेंगे कर्चाथ के नियम से यह बाद में आगे बाद में करने हैं